Hello friends, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे साबूदाना की खिचड़ी। खिचड़ी बनाने से पहले जिन फ्रेंड्स ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। साबूदाना को मैंने दो से तीन बार अच्छे से धुलकर दो घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। मिर्ची, टमाटर, अदरक, जीरा, मूंगफली, आलू। कढ़ाई में हम सबसे पहले घी डालेंगे। घी अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम मूंगफली को तलेंगे। घी अच्छे से गर्म हो चुका है, अब इसमें मूंगफली डालेंगे। मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो चुकी है, अब इसको हम निकाल लेंगे। अब इसके बाद हम इसमें आलू डालेंगे। फ्रेंड्स, जब आप आलू को घी में पकाते हैं तो आलू का जो टेस्ट है काफ़ी बढ़ जाता है, इसलिए हम इसे घी में और धीमी आंच में पकाएंगे। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे तो जल्दी से आलू पक जाएगा। तो हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल के इसको ढक देते हैं। नमक को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको ढक देंगे और आप इसको बीच बीच में एक से दो बार चला दीजिएगा, जिससे आलू जले ना। और आप देख सकते हैं आलू का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। पाँच से छः मिनट तक आलू आपकी अच्छे से पक जाएगी। तो हम आपको दिखा देते हैं आलू बहुत अच्छे से पक गई है और इसको हम निकाल लेंगे। इसके बाद हम मिर्ची, अदरक, जीरा सबको डालेंगे। सबसे पहले हम जीरा को डालेंगे। जीरा अच्छे से चटक जाए इसके बाद हम इसमें मिर्ची और अदरक डालेंगे। तो जीरा अच्छे से हो चुका है। अब इसमें मिर्ची और अदरक डालेंगे और इसको भी हल्का सा रोस्ट करेंगे।
इसके बाद हम टमाटर डालेंगे। टमाटर डालने के बाद हम इसमें नमक नहीं डालेंगे क्योंकि टमाटर हमें गलाना नहीं है, हम घी में ही इसको पकाएंगे जिससे टमाटर गले ना। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, टमाटर अच्छे से पक गया है। और इसके बाद इसमें हम sabudana डालेंगे और sabudana को अच्छे से भूनेंगे। Sabudana को हम अच्छे से भूनेंगे। फ्रेंड्स, आप इसको व्रत में बना के खा सकते हैं, आपको ये बहुत पसंद आएगा। Sabudana को भी मैं अच्छे से भून ली हूँ। इसके बाद हम इसमें आलू और मूंगफली मिक्स करेंगे। सबको मिक्स करने के बाद हम इसमें नमक डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम सेंधा नमक डालेंगे क्योंकि हम व्रत के लिए बना रहे हैं। और नमक डालने के बाद हम अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए हम धीमी आंच में ढक देंगे जिससे नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। यहाँ पे हमारी साबूदाना की खिचड़ी बनके रेडी हो चुकी है। इसमें हम हरी धनिया बारीक काट के रखे थे उसको मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इसको बनाना ज़रूर। अगर आपको पसंद आता है प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा।